आज हम बात करेंगे एक ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में कि जो बिल्कुल फ्री का है, जो मैंने सीखा है अपने बड़े बुजुर्गों से, बिल्कुल जांचा परखा और यूज किया हुआ है। ये जो हमारे नन्हे मुन्ने बछड़े बछड़ी या कटड़े कटड़ी होते हैं, कई बार क्या वो मिट्टी खाने लगते हैं, लकड़ी खाने लगते हैं, गोबर खाने लगते हैं, कई बार निकलते में कपड़ा खाने लगते हैं और एक दूसरे के पूंछ के बाल भी चबाने लगते हैं। पेशाब पीने में भी कोई दिक्कत नहीं करते कि एकदम से एक दूसरे का पेशाब पीना शुरू कर देते हैं। तो उसके लिए बहुत ही आसान और घरेलू इलाज मैं आपको बताऊंगा। वो ये है कि आपके सभी के यहाँ पर होता है आंखा, जिसे आंखा भी कहते हैं, अकौवा भी कहते हैं। ये आप देख सकते हैं, अकौवा, आंखा या आंख कई नामों से जाना जाता है। इसके हम जो है ये फूल जो ऊपर फूल आए हुए हैं, इन्हें तोड़ लेते हैं और इन्हें तोड़ने के बाद में इनकी जो ये कलियां हैं या ये खिले हुए फूल हैं, इन्हें सबे अलग-अलग करके इकट्ठा कर लेते हैं। एक मुट्ठी के करीब हम जो है ले लेते हैं और लेने के बाद इसे गरम तवे पे डालकर और चम्मच से चलाते रहते हैं जब तक ये बिल्कुल इसका मॉइस्चर ख़त्म ना हो जाए, जब तक इसको जो थोड़ा काला सा रंग हो जाता है और इसमें से कोई स्मेल या कोई महक ऐसी नहीं आती है। तो ये हम एक मुट्ठी एक पशु के लिए, छोटा बड़ा वो आप देख सकते हैं कि वो आपको कैसे कंफर्टेबल रहेगा, तो उसी हिसाब से इसे भूनने के बाद रोटी में रख के अपने पशु को खिला सकते हैं। साथियों, एक तो ये है कि हमारा पशु या बच्चा जो भी लवारा है वो ये मिट्टी लकड़ी वगैरह खा रहा है। एक ये भी है कि हमें ये जब हमारा पशु जो है, जो हमारे काफ हैं, वो तीन से चार महीने के हो जाएं तो हमें ये ज़रूर खिला देना चाहिए, चाहे अगर वो खा रहे हैं तो भी या नहीं, साल में एक बार ज़रूर ये दे देना चाहिए हर पशु को। तो उससे क्या है कि जो भी कमियां होती हैं वो सब पूरी हो जाएंगी और बिल्कुल फ्री का इलाज होने की वजह से कोई परेशानी नहीं है। अच्छे खासे पशु को भी ये साल में एक बार ज़रूर दे देना चाहिए। तो साथियों, ये बिल्कुल फ्री का नुस्खा है, इसे आप अपनाएं और अपने पशुओं को खिलाएं और लाभ उठाएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।